hello friends and welcome to my channel simply रूची मैं हूँ आपकी दोस्त Prayi लेकर हाजर हूँ अपना नया वीडियो friends आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ homemade सारी पिंस जो की हम simple सारी पिंस से बनाएंगे और बहुत ही beautiful सारी पिंस बनाकर तयार करेंगे इस DIY के लिए हमें जरुवत पड़ेगी स्टोन्स की जो की मैंने लिए है गोल्डन एंड सिल्वर कलर के ये एक लेफ्ट ओवर लेस है इसे यूस करेंगे इस तरह की जो डिजाइनर शीट होती है ग्लिटर शीट हम इसे यूस करेंगे 3D आउटलाइनर एंड फैब्रिक ग्लू एंड फ्रैंस सिजर एंड इसके लिए हमें जरुवत पड़ेगी पैन की तो चलिए चालू करते हैं हमारा आज का DIY सबसे पहले में बनाने सिखाऊंगे आप लोगों को फोम शीट से बहुत ही ब्यूटिफुल सी साड़ी पिन बनाना तो फ्रैंस इसमें मैंने पैन की मदद से जैसे कि हमारी पिन का शेफ है मैंने एक ओवल शेफ यहां पर ड्रॉ कर लिया आज पैन की मदद से अब मैंसे कट करूँ कि यह देखिए मैंने इतना जो ओवल शेफे से तक लिए है और यह बिल्कुल ही साड़ी पिन शेफ का लगड़ा है अब मैंसे साड़ी पिन में चींट है तो फ्रैंस इसके लिए मैंने साड़ी पिन में पैपरिक लूँ लगा दूँगी अब मैं अब इसके उपर की जो फोंचीट हमने कट की है इसे मैं इसके उपर चिपका दूँगी तो देखिए मैं इसके चिपका दूँगी एंड आपनेस के साड़ी में हम स्फोट ऊपर स्पोर स्टोँच चिपका दाएंगे तो इसके लिए यहां पर इसमें यह नगानेइगी आप़ी प्रैयोगी आपनेस के सिल्वर कलर की स्टोँच चूपर दूँगी नोस्तिक दाएंगी झाल झाल इस तरह से हम इस पूरी साडी पिन में इस फोम शीट के उपर ये सिल्वर स्टोन स्टिक हो चुके हैं अब हम इससे सूखने के लिए रख देंगे फ्रेंट जो हमारी सेकंड वाली साडी पिन है उसे हम बना कर तयार करेंगे इस लेस से तो फ्रेंट इसके लिए मैंने एक लेस का टुकड़ा है जो उसे मैंने काट लिया है और इसे मैंने भी थोड़ा सा हलका सा ओवल शेप में काटा है और अब मैं इसे साडी पिन में चिप अबने स्कीफ़ यजो लेस का पीज़ दिखान। इस आप हम लेंगे पीजी आउट लाइनर और इसके के आरो मेंगे पूंग एक लाइन लोगते। इस दिखेस का लेंगे अब हम इसे भी सूखने के लिए रख देंगे। हमारी जो थर्ड टाइप की जो साड़ी पिन है वो हम बनाएंगे स्टोन्स से तो पहले मैं इस पिन में औल ओवर ये फैब्रिक ग्लू को लगा दूंगी। अब मैं इस पिस्टिक करूंगी स्टोन्स। ये मैं बनाऊंगी सिल्वर कलर के स्टोन्स से तो मैं इसमें पूरी ये साड़ी पिन में ये जो स्टोन्स है इसे चिपकाती जाओंगी। इसी तरह से हम सारी साड़ी पिन में ये स्टोन्स को चिपका लेंगे। इसमें आप देख सकते हैं हमारी साघी पिन में स्टोन्स लग चुके हैं and अब हम इसे सूखने के लिए रग देंगे अब हमारी अगली पिन बनाएगे and सबसे पहले हम इसमें ग्लू लगाएगे अल ओवर हम इस पिन में पहले ग्लू लगा लेंगे then मैं इसमें पहले लगाऊंगी इसमें हम थोड़े बड़े stones use करेंगे इसमें पहले मैं यहां पर लगाऊंगी एक black stone then इसके बाद में इसमें लगाऊंगी golden stone and हमें इसकी एक line सी बनानी है फिर हम again लगाएंगे इसमें black stone फिर लगाएंगे golden stone and इस तरह से हम all over pin में यह stone one by one चिपका लेंगे अब आप देख सकते हैं कि हमारी six different types की साड़ी pins बनकर तयार हो चुकी है and यह काफी beautiful लग रही है and friends इसे बनाने में हमें किसी जादा खर्च की जरुवत भी नहीं पड़ी है friends अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आये तो से जादा से जादा like कीजिए share कीजिए and मेरे चैनल simply ruchy को subscribe कीजिए and bell icon को press करना बिलकुल भी न भूले मैं फिर मिलूंगी आपसे अपने अगले interesting वीडियो में तब तक के लिए बाई